Hello everyone, welcome to DSL classes. आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ जो लेटेस्ट सीबीएसई से अभी ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के लिए करिकुलम जो नई अपडेट आई है उसके बारे में बताने वाली हूँ। जो एनुअल एग्ज़ाम हमारे इस साल अभी होने वाले हैं उनके लिए नहीं है ये, ये उनके लिए जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का बैच नेक्स्ट ईयर जो जाने वाला है उनके लिए ये नई अपडेट है फुल सिलेबस के बारे में। सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा कि इसमें जो नेक्स्ट ईयर अब एग्ज़ाम होने वाले हैं ट्वेल्थ के, उसमें पूरा सिलेबस आने वाला है। जो भी पूरी बुक है वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू वो फुल आने वाली हैं। और जैसे अभी इस साल आपने देखा कि टर्म वन और टर्म टू में डिवाइडेड था पार्ट, वो नेक्स्ट ईयर नहीं होगा। पूरा सिलेबस एक ही बार एग्ज़ाम में आएगा, सेवेंटी मार्क्स का एग्ज़ाम होगा और आपका फाइनल एग्ज़ाम जो है वो वही जैसे होते थे बोर्ड के एग्ज़ाम वैसे ही होंगे। हाँ, तो इसमें ज़्यादा सीरियस होने की बात नहीं है, एक अपने आप को ज़्यादा वो करने की बात नहीं है कि हमारी टर्म में जो है वो टर्म वन टर्म टू क्यों हट गया। उसकी जगह एक बहुत अच्छी न्यूज़ है जो मैं आपको देने वाली हूँ कि कुछ चैप्टर्स जो हैं वो डिलीट किए गए हैं नेक्स्ट ईयर ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री के सेशन में। तो चलिए देखते हैं कौन से चैप्टर्स जो हैं वो डिलीट हो गए हैं। ये चैप्टर्स के नाम है जो डिलीट किए गए हैं। फिजिकल Chemistry जो वॉल्यूम वन पहली बुक में आपकी आती है उसमें आपके, आपका सॉलिड स्टेट फिजिकल में से और सरफेस Chemistry दो लेसन आपके फिजिकल Chemistry के जो वो हटा दिए गए हैं, उसमें से कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। इनऑर्गेनिक Chemistry जो फर्स्ट वॉल्यूम में ही आती है बुक में, इनऑर्गेनिक Chemistry के भी दो चैप्टर हटाए गए हैं, एक general principle of extraction of element और एक जो बहुत बड़ा जो आपका पार्ट था लेसन का, हाँ जी, वो है पी ब्लॉक एलिमेंट। तो ये आपको जानकर बहुत खुशी होने वाली है कि पी ब्लॉक एलिमेंट पूरे ही पूरा लेसन चैप्टर जो है वो हटा दिया गया है। ऑर्गेनिक Chemistry वॉल्यूम जो टू में आती है, सेकंड बुक में आती है, उसमें से भी दो चैप्टर हटाए गए हैं और वो है आपका पॉलीमर और Chemistry इन डेली लाइफ। तो ये टोटल छः चैप्टर आपके हटा दिए गए हैं Chemistry में से और टेन चैप्टर आपके रह गए हैं जो आपको पढ़ना है और पूरे सेवेंटी मार्क्स में वो टेन चैप्टर से पेपर बनेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि हर चैप्टर में से कितने मार्क्स का आने वाला है, ये कैसे पता चलेगा हमें। तो ये देखिए मैं आपके लिए लेके आई हूँ।